मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, आप सभी को बता दें कि आपने जितने लोगों ने टी का U P P C L T G two की परीक्षा का फॉर्म जिसने डाला था तो उनकी नोटिफिकेशन जल्दी ही admit card की नोटिफिकेशन आउट हो जाएगी मिड November या लास्ट November में, या मैक्सिमम आपकी दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपके एग्जाम हो जाएंगे। चूँकि सेंटर अलॉट होने लगे हैं और उसी टाइम पे और सारी परीक्षाएं होनी है तो सेंटर खाली नहीं है, इसलिए पॉसिबल यही है कि लास्ट November तक आप सबकी परीक्षाएं हो जाएंगी, जो कि एग्ज़ाम डेट दिया भी गया था। आप नोटिफिकेशन में जाकर पढ़ेंगे। तो सभी स्टूडेंट जो U P P C L T G two की वैकेंसी के लिए प्रिपेयर हैं वो अपनी तैयारी और भी प्रिपेयर कर लें, क्योंकि आठ सौ इक्यानवे पोस्ट आई थी, उसके, उसको लेकर एग्ज़ाम कराना है। और आप सभी को एक बड़ी सूचना ये देता हूँ कि U P P C L एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो अपनी एग्ज़ाम को at least maximum to maximum छः मंथ के अंदर करा करके ज्वाइनिंग दे देता है। तो जो भी student U P P C L T G two के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो अपनी प्रिपरेशन फास्ट कर लें। आपके लास्ट November तक maximum to December first week तक आपका पेपर हो जाएगा। और आपके जो भी सिलेबस आपको यहाँ पे दिखाया गया है उसमें से आप देख लें, कंप्यूटर के क्वेश्चन, कंप्यूटर नॉलेज के क्वेश्चन आपके पचास आएंगे, उसके बाद कंप्यूटर नॉलेज के क्वेश्चन आपके पचास आएंगे, और उसके बाद आप सब यहाँ से ध्यान दें कि आपके जनरल हिंदी आपकी पंद्रह नंबर के आएंगे, जनरल स्टडी रीजनिंग बीस नंबर के आएंगे, और टेक्निकल नॉलेज आपके डेढ़ सौ नंबर के रहेंगे। टेक्निकल नॉलेज मतलब ये होता है कि जिस स्ट्रीम से आप हैं, जो जो सी स्ट्रीम आपने सेलेक्ट की है तो उसको भी देख लें कि यहाँ से आप टेक्निकल नॉलेज आपके डेढ़ सौ आएंगे। इंग्लिश भी आपकी पंद्रह नंबर रहेगी, टोटल आपका दो सौ पचास नंबर का पेपर रहेगा। तो जो भी स्टूडेंट अभी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किए हैं वो इसको स्टार्ट कर लें, आगे कंटिन्यू करें। दूसरी चीज़ मैं आप सभी को बताऊं कि आप सभी कंप्यूटर में जो है बेसिकली अच्छे से कर लें, क्योंकि कंप्यूटर में में आपको पास होना मैंडेटरी है, तो इस बात को अच्छे से ध्यान दें, लापरवाही ना करें। कंप्यूटर मैंडेटरी है तो कंप्यूटर को अच्छे से फोकस कर लें। यहाँ आप देखेंगे सभी लोग अच्छे से यहाँ देखेंगे कि कंप्यूटर के सिलेबस क्या-क्या हैं। तो कंप्यूटर के सिलेबस हैं, आप कंप्यूटर के सिलेबस को अच्छे से देखेंगे कि क्या-क्या है कंप्यूटर का सिलेबस। तो आप सभी को बताएं कि जो कंप्यूटर का आपका सिलेबस है उसको देख लें एक बार, आप सब कंप्यूटर के सिलेबस क्या-क्या हैं और अपने इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी कर लें। अप्रॉक्सीमेटली 85% आपका इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग आ जाएगा।
Security tools and various hackers, ये एक आपकी topic logic gates. Logic gates में आपको पता ही है AND, OR, NOT, NAND, NOR, XOR, XNOR, इनकी ट्रुथ टेबल क्या होती हैं, और ये अगर दोनों इनपुट ज़ीरो हैं तो क्या हाई होगा, दोनों इनपुट वन है तो क्या होगा, आउटपुट पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, इस बात को ध्यान से देख लें। दूसरा आपके सॉफ्टवेयर हैं, सॉफ्टवेयर सारे सॉफ्टवेयर अच्छे से कंसीडर कर लें। ये देखिए क्या होते हैं सॉफ्टवेयर। तीसरा है कम्युनिकेशन, जो बेसिक इंट्रोडक्शन होता है वो कंप्यूटर का। विंडोज़ कितने प्रकार के होते हैं ये देख लीजिए। कंप्यूटर फंडामेंटल हैं, इसमें आपका ये आ जाता है कि कौन सा इनपुट डिवाइस है, कौन सा आउटपुट डिवाइस है, माउस क्या है, मॉनिटर क्या है, लैंग्वेज आ जाती है। उसके बाद आपकी नेटवर्क, नेटवर्किंग है, local area network, wide area, wide area network and manual area network, ये सारी चीज़ें देख लें। उसके बाद हार्डवेयर पे आ जाए, जो उसका हार्डवेयर वाला पार्ट होता है वो, जैसे हार्डवेयर के अंदर क्या क्या होता है, सीपीयू हो गया, ये सब सारी चीज़ें होती हैं जो हार्डवेयर होती है। सॉफ्टवेयर को छोड़ के आपके दो मेन एप्लीकेशन होते हैं, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, तो दोनों को अच्छे से देख लें, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद क्या है दोस्तों कि डाटाबेस इंट्रोडक्शन है, इंटरनेट है। इंटरनेट भी एक आपका इस समय इंपॉर्टेंट टॉपिक बना हुआ है, तो इंटरनेट को भी अच्छे से कंसीडर करके जाएं, इंटरनेट को हल्के में ना लें। इंटरनेट से बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि इंटरनेट की खोज किसने की, कौन सी वेबसाइट है, इंटरनेट है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें आप देख लें। और कंप्यूटर आपका मंडेटरी है पास होना, तो आप सभी इस बात को नज़रअंदाज ना करें, सिलेबस को अच्छे से कवर कर लें। यही सिलेबस है, अगर आप चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और इस सिलेबस को अच्छे से करने के लिए मैं बता दूं आपको, मिनिमम से मिनिमम ये पार्ट आप तो कवर कर ही लो, ये वाला पार्ट, एक सेकेंड, ये पार्ट जो है आपका यहाँ से लॉजिक गेट से लेकर के ये वाला पार्ट, इतना तो आप कवर कर ही लो। अगर सिक्योरिटी हैकर्स पे नहीं फोकस कर पा रहे हो आप सब, तो ये वाला पार्ट आप सब कर लो, लॉजिक गेट से लेकर के बट कर लो इसको। इसको करने के बाद आपका क्या होगा कि पूरा आपका लगभग कंप्यूटर क्लियर हो जाएगा यहाँ तक का। और इतने से ही क्वेश्चन बनते हैं, uppcl कभी भी टफेस्ट नहीं बनाता। तो पहले आप फोकस करो लॉजिक गेट पे सबसे पहले, जो आपका ईजी है, उसके बाद में कंप्यूटर फंडामेंटल पे। ये दोनों कंप्लीट करने के बाद आप हार्डवेयर पे देख लो, उसके बाद इंटरनेट देख लो, और किताबें देख करके लोकल एरिया नेटवर्क ये तीनों पढ़ लो। इससे फुल फॉर्म पूछे जाते हैं ज़्यादातर, और बाकी चीज़ों से हाँ फुल फॉर्म भी कंप्यूटर से रिलेटेड लगभग सब पूछे जाते हैं, तो उसको भी एक बार आप सब अच्छे से देख लो। धन्यवाद दोस्तों, यदि हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो कृपया हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एवं शेयर करें। और एक बार मैं और बताता हूँ कि uppcl ही एक ऐसा डिपार्टमेंट है छः महीने में आपके हाथ में आपकी ज्वाइनिंग लेटर दे देता है। तो आप सब कृपया सीरियस होकर के अपनी तैयारी को फोकस करें। धन्यवाद।